हेलो फ्रेंड्स, आज हम चर्चा करेंगे सिंधु घाटी के अन्य नगरों के बारे में। इससे पहले हम लोगों ने पढ़ा हड़प्पा और मोहनजोदड़ो के बारे में और सिंधु घाटी के बारे में, तो और इसके बाद अब हम पढ़ेंगे सिंधु घाटी सभ्यता के जो अन्य नगर हैं, धोलावीरा और कालीबंगा, चन्हुदड़ो, जो अन्य नगर हैं उनके बारे में पढ़ेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला नगर है जो वो है धोलावीरा। धोलावीरा का अर्थ होता है श्वेत कूप यानी सफ़ेद कुआं। ये जो जो ये जो धोलावीरा है, मोहनजोदड़ो है, कालीबंगा है, इन सब के जो शाब्दिक अर्थ हैं उनको आप ध्यान से याद कर लीजिएगा। एग्जाम में क्वेश्चन पुटअप कर लेता है एग्जाम एग्जामिनर कि धोलावीरा का अर्थ क्या होता है, तो जैसे श्वेत कुआं और कूप, और जो मोहनजोदड़ो का शाब्दिक अर्थ मृतकों का टीला। ऐसे ही अन्य जो और भी नगरों के नाम हैं उनके मैं आपको शाब्दिक अर्थ बताऊंगी, तो उन्हें ध्यान से पढ़ लीजिएगा। और वर्तमान में सिंधु सभ्यता का भारत में स्थित यह सबसे बड़ा नगर है, जो ये धोलावीरा है, यह सबसे बड़ा नगर है भारत में सिंधु सभ्यता में। और धोलावीरा की खोज 1990 में आर एस बिष्ट ने की थी। यह स्थल गुजरात के कच्छ जिले में स्थित है। धोलावीरा का विभाजन त्रिस्तरीय पद्धति पर हुआ है। पहला है दुर्ग टीला, दूसरा है मध्य टीला और तीसरा है निचला टीला। धोलावीरा मात्र एक ऐसा क्षेत्र था जिसका विभाजन त्रिस्तरीय पद्धति पर किया गया था, जबकि अन्य नगरों का विभाजन जो है वो दो स्तरों में हुआ था। इस नगर को चार दीवारी से चारों ओर से घेरा गया था। इसके बाद सिंधु सभ्यता का अगला क्षेत्र है चन्हुदड़ो। यह स्थल सिंध क्षेत्र में सिंधु नदी के किनारे मोहनजोदड़ो से 80 किलोमीटर दक्षिण में स्थित है। इसका उत्खनन 1931 में एम जी मजूमदार ने करवाया था। यहाँ पर सैंधव सभ्यता के अतिरिक्त झूकर, झांगर संस्कृत के भी अवशेष मिलते हैं। चन्हुदड़ो एकमात्र ऐसा स्थल है जहाँ से वक्राकार ईंटें मिली हैं। ये थोड़ा इम्पोर्टेंट है, इसको देख लीजिएगा। जो वक्राकार ईंटें हैं वो चन्हुदड़ो से मिली हैं। यहाँ से प्राप्त अवशेषों के आधार पर हम कह सकते हैं कि यहाँ के जो निवासी थे वो कुशल कारीगर थे। जैसे यहाँ पर इनकी अलंकार, जो ये कारीगर बहुत कुशल थे, उनको इस बात से पुष्टि हो जाती है इनकी, क्योंकि यहाँ पे अलंकृत हाथी मिले हैं, खिलौने प्राप्त हुए हैं जो बहुत ही अलंकारिकता लिए हुए हैं। और जो अन्य अवशेष मिले हैं उनमें बिल्ली का पीछा करते हुए कुत्ते के पदचिन्ह हैं, लिपस्टिक व सौंदर्य प्रसाधन के साधन व तांबे की बटन इत्यादि यहाँ से मिले हैं चन्हुदड़ों से। तो एग्ज़ाम में पूछता है एग्जामिनर, अक्सर क्वेश्चन पुटअप करता है कि सौंदर्य प्रसाधन सौंदर्य प्रसाधन के जो सामग्री है, जो साधन है, वो कहाँ से मिले हैं? चन्हूदड़ों से मिले हैं। और तांबे की बटन ये कहाँ से मिली? ये भी चन्हूदड़ों से मिली है। उसके बाद हम पढ़ते हैं लोथल। यह मोहनजोदड़ो से लगभग 600 मील दक्षिण पूर्व में गुजरात में भोगवा नदी के किनारे स्थित है। इसका उत्खनन कार्य 1955 से उन्नीस के मध्य एस आर राव ने करवाया था। यह पश्चिम एशिया, जो फॉरेन कंट्री कह सकता, फॉरेन कंट्री थी, पश्चिम एशिया मेसोपोटामिया से व्यापार का प्रमुख केंद्र माना जाता है। इसे सिंधु सभ्यता का बंदरगाह नगर कहा जाता है। इसके अन्य नाम भी हैं, जैसे लोधीवाड़ा या गोदीवाड़ा या डाक यार्ड के नाम से भी इसे लोथल को जानते हैं। एग्जाम में ये नाम पूछ लेते हैं, लोधीवाड़ा कहाँ स्थित है और डाक यार्ड क्या है, तो ये लोथल के ही नाम हैं। और जो ये एशिया मेसोपोटामिया से जो ये व्यापार करते थे, इसका पता यहाँ से जो मिली हैं मोहरें जो मिली हैं यहाँ की फारस की, तो इनसे अनुमान लगाया गया कि यहाँ पे व्यापार होता था। और लोथल की नगर योजना हड़प्पा के समान थी। यहाँ से मिले अवशेषों में तांबे का हंस मिला है, मर्तबान पर चित्रित हुआ, और पंचतंत्र की कहानी है और धूर्त लोमड़ी, शतरंज बोर्ड के नमूने मिले हैं, पत्थर के बाट मिले हैं जो 16 के अनुपात में थे, और फारस की जो मोहरें मिली हैं यहाँ पे वो बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण हैं। इसके बाद है कालीबंगा। कालीबंगा का शाब्दिक अर्थ होता है काले शिलामंड की चूड़ियाँ। बंगा मतलब चूड़ियों को कहते हैं, तो इसे याद कर लीजिएगा, शिलामंड की चूड़ियाँ कहते हैं कालीबंगा को। ये घग्गर नदी के किनारे गंगानगर राजस्थान में उन्नीस सौ तिरपन में श्री घोष ने इसका उत्खनन करवाया था। और यहाँ के घरों में कच्ची ईंटों का प्रयोग हुआ है तथा जो नालियाँ यहाँ पे बनी है वो लकड़ी की बनी हुई हैं। यहाँ से प्राप्त अवशेषों में बेलनाकार मोहरे, हवन कुंड, कांसे की सुई, जुते हुए खेत, अलंकृत ईंटें यहाँ के घरों में मिली हैं। और यहाँ के घरों में कुएं और अन्नागार के साक्ष्य भी प्राप्त हुए हैं। इसके बाद हम पढ़ते हैं वनमाली। यह स्थल हरियाणा के हिसार जिले में रंगोई नदी के किनारे स्थित है। इसका उत्खनन 1974 में आर एस बिष्ट ने करवाया था। यहाँ से प्राप्त अवशेषों में लिपियुक्त मोहरें मिली हैं। फल, तांबे व तांबे के बाड़ांग सर्वाधिक यहाँ पे महत्वपूर्ण हैं। उसके बाद हम आते हैं सुरकोटदा। सुरकोटदा ये जो क्षेत्र है यहाँ का, यह क्षेत्र गुजरात में ही स्थित लुप्त या सरस्वती नदी जो लुप्त हो गई है, सो लुप्त सरस्वती नदी के किनारे स्थित है।
इसका उत्खनन कार्य 1972 में श्री जगपत जोशी ने करवाया था और यह स्थल सिंधु सभ्यता के पतन को दृष्टिगत करता है। यहाँ से सिंधु सभ्यता का पतन होना शुरू हो गया था। यहाँ कहें यहाँ से सिंधु सभ्यता का आखिरी समय था, ख़त्म हो रही थी सिंधु सभ्यता। उसके बाद यहाँ से वैदिक काल वैदिक काल आरंभ हो जाता है और यहाँ सुरकोटदा में घोड़े की अस्थियाँ प्राप्त हुई हैं और ये घोड़े की अस्थियाँ यहाँ प्राप्त हुई हैं और लेकिन सिंधु सभ्यता में घोड़े का, घोड़े पशु का प्रयोग कहीं भी नाम नहीं आया है। और ये जो घोड़ा है वो आर्यों का, कार्यों की देन थी। आर्यों, आर्य अपने साथ इसे घोड़े को लेकर आए थे, जो वैदिक काल में हम पढ़ेंगे। तो इस यहाँ तक तो हम लोगों ने पढ़ा है सिंधु सभ्यता के क्षेत्रों के बारे में, सिंधु सभ्यता के बारे में। इसके बाद अगले चैप्टर में मैं आपको सिंधु सभ्यता से महत्वपूर्ण तथ्यों के बारे में बताऊंगी। हम चर्चा करेंगे इसके बारे में कि वहाँ पे किस प्रकार की खेती होती थी, कैसा रहन सहन था उन लोग, सिंधु सभ्यता के लोगों का, अनाज कौन कौन से उगाए जाते थे, कैसे पशु पालते थे, कपड़े कैसे पहनते थे। तो इन सब के बारे में हम बहुत ही इम्पोर्टेंट चैप्टर है, इसको चर्चा करेंगे। तो आगे पढ़ने के लिए देखते रहिए मेरा अगला वीडियो।